हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? और आज के इस वीडियो में आपको सुनाने जा रहा हूँ एक रोचक कहानी। कहानी का नाम है शेर और चूहा। दोस्त, इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, भागिएगा नहीं और अंत तक वीडियो को देखिएगा। कहानी बड़ा ही रोचक है। कहानी का नाम है शेर और चूहा। किसी जंगल में बैठा शेर आराम कर रहा था। कहता किसी जंगल में बैठा शेर आराम कर रहा था। धीरे धीरे उसे नींद आने लगी और शेर को क्या हुआ, धीरे धीरे नींद आने लगी। वहीं पास के पास के बिल में एक चूहा रहता था। वहीं पास के एक बिल में क्या रहता था, चूहा रहता था। शेर के सो जाने पर नटखट चूहा अपने बिल से निकल कर सोए शेर के पेट पर उछल कूद करने लगा। क्या हुआ, जब शेर सो गया, शेर के सो जाने पर चूहा क्या करने लगा, उछल कूद करने लगा। उससे इसे शेर की नींद टूट गई और उसने चूहे को अपने पंजे में पकड़ लिया। और शेर का क्या हुआ, नींद टूट गया और चूहे को शेर ने पंजे से पकड़ लिया। गुस्साया शेर चूहे को मारने ही वाला था। गुस्साया शेर क्या हुआ, चूहे को मारने ही वाला था कि चूहा रोने गिड़गिड़ाने लगा। रोते हुए चूहे ने शेर से कहा, अपने अपने प्राणों की भिक्षा मांगते हुए प्रार्थना की ओर कहा, हे स्वामी, आप जंगल के राजा हैं। चूहा क्या हुआ, अपना प्राणों का भिक्षा मांगते हुए रोते हुए गिड़गिड़ाते हुए कहा, हे स्वामी, आप जंगल के राजा हैं, मैं आपकी ही प्रजा हूँ और मुझे अपराध हुआ है। कहता मुझसे अपराध हुआ है, मैं आपकी ही प्रजा हूँ और मुझसे अपराध हुआ है, यह मैं मानता हूँ। और चूहा क्या बोला, यह मैं मानता हूँ, किंतु यदि आप मुझे जीवित छोड़ देंगे तो अवसर आने पर मैं अपने प्राणों की परवाह ना करके आपके इस उपकार का बदला चुकाऊंगा। और क्या हुआ, माफी मांगने लगा चूहा। बोला कि अगर आप जीवित छोड़ दीजिएगा हमको तो हम फिर आपका इस उपकार का बदला जरूर चुकाऊंगा, इसीलिए हमको छोड़ दीजिए। चूहे की प्रार्थना सुनकर शेर को दया आ गई। क्या हुआ, चूहे की प्रार्थना सुनकर के शेर को दया आ गई। उसने चूहे को छोड़ दिया। उसने क्या किया, चूहे को छोड़ दिया। चूहा खुश होकर चला गया। क्या हुआ, चूहा खुश होकर के चला गया।
ये जो चित्र में देख रहे हैं, ये शेर है, शेर और बगल में क्या है? चूहा है। इस घटना के काफ़ी दिन बीत जाने पर एक दिन एक शिकारी जंगल में आया। क्या हुआ? जब शेर और चूहा का उस घटना बीत जाने के काफ़ी दिन, एक दिन क्या हुआ? शिकारी, एक शिकारी जंगल में आया। उसने जाल फैला दिया और वहाँ से चला गया। जाल फैले होने की बात शेर को पता ना थी और जाल फैले होने की बात किसको पता ना थी? शेर को ना थी। वह जंगल में घूमता हुआ आया और जाल में फंस गया। क्या हुआ? शेर को यह बात का पता ना थी कि जंगल में कोई शिकारी आके जाल को फैला के गया है। शेर को यह पता नहीं था। वह घूमता हुआ जंगल आया और जाल में जाके फंस गया। जाल में फंसा शेर अपने बचाव का कोई उपाय ना देखकर ज़ोर ज़ोर से दहाड़ने लगा। क्या हुआ? देखिए, शेर यहाँ फंस गया है, मुसीबत में है, शिकारी का जाल में फंसा हुआ शेर और दहाड़ मार रहा है और अपना बचाव का उपाय ढूंढ रहा है और ज़ोर ज़ोर से दहाड़ मारने लगा। शेर की दहाड़ सुनकर चूहा समझ गया कि शेर किसी मुसीबत में है। शेर की दहाड़ सुनकर के चूहा समझ गया कि शेर किसी मुसीबत में है। चूहा तुरंत अपने बिल से बाहर आया। चूहा क्या हुआ? तुरंत अपने बिल से बाहर। देखिए दोस्तों, बगल में चूहा जो है बिल से बाहर आया है। यहाँ पहुँच गया शेर के पास चूहा मदद करने के लिए। शेर को बचाने और कोई उपाय न देखकर वह अपने नुकीले नुकीले तथा पेने दांतों से जाल कुतरने लगा। चूहा क्या करने लगा? कुछ उपाय जब नहीं सूझा चूहा को तो उसने अपने पेने दांतों से जाल को कुतरने लगा और शेर जाल से बाहर निकल गया और शेर जाल से क्या हुआ? बाहर निकल गया। इस प्रकार चूहे ने अपने प्रति किए गए उपकार का बदला चुकाया। चूहे ने क्या हुआ? अपने प्रति किए गए उपकार का बदला चुका दिया। शेर ने भी समझ लिया कि किसी को महत्वहीन नहीं मानना चाहिए। शेर ने क्या हुआ? समझ गया कि किसी को महत्वहीन नहीं मानना चाहिए। दूसरों पर दया करने का फल सदैव अच्छा ही होता है। और शेर भी समझ गया कि दूसरों पर दया करने का फल क्या होता है? सदैव अच्छा होता है। तो इस कहानी से क्या शिक्षा मिला बच्चों? इस कहानी से हमें यही शिक्षा मिलता है कि हमें दूसरों पर दया करना चाहिए और किसी के साथ अगर हम अच्छाई करेंगे तो हम ज़रूर न, ज़रूर मेरे ऊपर भी भगवान अच्छाई करेगा। प्लीज़ दोस्तों, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।